हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर। आज हम सुनेंगे अनिल मोहन द्वारा लिखा गया देवराज चौहान सीरीज का मज़ेदार उपन्यास, Savdhaan Hindustan का part 14। Please like share subscribe my channel. तुम्हारा ख्याल था कि मैं देवराज चौहान और जगमोहन के बारे में कुछ नहीं सोच रहा, मार्शल बोला। प्रभाकर चुप रहा। तुम देवराज चौहान और जगमोहन के लिए मन में नर्म ख्याल रखते हो, ये मैं जानता हूँ, परंतु मेरे भी दुश्मन नहीं है वो। अगर हम उनके लिए कुछ कर सके तो ज़रूर करेंगे। पूरी कोशिश करेंगे कि हामिद अली की शिकंजे से उसे निकाल लें। अगर कोई रास्ता नहीं बचा, हम उन्हें नहीं बचा सके, तो तब हमें सख्ती पर उतरना होगा उनके लिए। प्रभाकर गंभीर दिखा। तुम मुन्ना से संपर्क करो और ट्रांसमीटर उसके द्वारा देवराज चौहान तक पहुंचा दो। यस मार्शल, परंतु हामिद अली हमारे एजेंट और मुखबिर काम कर रहे हैं। उसकी खबर मिलते ही हम हरकत में आ जाएंगे, परंतु हमें हर कदम सावधानी से उठाना होगा। हमारा जरा सा गलत कदम देवराज चौहान और जगमोहन को मौत दे सकता है। हामिद अली को भनक भी लग गई कि हम इस मामले में दखल दे रहे हैं तो वो इन दोनों को फौरन उड़ा देगा। मैं सतर्कता से काम करूंगा मार्शल। तुम ट्रांसमीटर वाला काम पूरा करो, बाकी फिर देखते हैं कि क्या किया जाए। प्रभाकर बाहर निकल गया। मार्शल ने इंटरकॉम का स्विच दबाकर कहा, सतनाम, तुम किस खबर की बात कर रहे थे? कोई खबर नहीं थी, तब मुझे गलती लगी थी। सतनाम की आवाज़ कानों में पड़ी। प्रभाकर ने वक्त देखा, रात के साढ़े आठ बज रहे थे। उसने मोबाइल निकालकर मुन्ना से बात की। क्या हो रहा है? प्रभाकर ने पूछा। अपने साथी वकील का इंतजार कर रहा हूँ, वो मेरी जगह लेने आ रहा है। तुम देवराज चौहान के बंगले के बाहर हो? हाँ, मैंने तुम्हें दो ट्रांसमीटर देने हैं जो तुमने देवराज चौहान और जगमोहन तक पहुंचाने हैं। मैं करूँगा ये काम। हाँ, तुम ही। वो दोनों मुझे पहचानते हैं, मैंने अपने साथियों के साथ मिलकर तो पकड़ा था उन्हें। हम्म, प्रभाकर ने सोच भरे स्वर में कहा, उसकी तुम फिक्र मत करो, तुम्हें सिर्फ इतना ध्यान रखना है कि वो तुम्हें सामने पाकर कुछ बोले नहीं। पहले ही उन्हें चुप रहने का इशारा कर देना। वो बेवकूफ़ नहीं है, तुम्हारा इशारा समझकर वो कुछ पल तो चुप रहेंगे। मैं तुम्हें एक कागज़ पर कुछ लिख कर दूंगा, उस कागज़ को देखते ही वो सब समझ जाएंगे। वो कुछ बोल पड़े तो मैं फंस जाऊंगा। उनके शरीर में ट्रांसमीटर फिट है, उनकी बातें हामिद अली सुन रहा।
ये रिस्क तो तुम्हें लेना ही होगा। तुम ये काम अपने आदमी से क्यों नहीं करा लेते? अनीस भी देवराज चौहान पर नज़र रख रहा है। उसने किसी को उनसे मिलते देख लिया तो ठीक नहीं होगा। तुम उनके पास गए तो इस बात की परवाह अनीस नहीं करेगा। वो सोचेगा कि हामिद अली के कहने पर तुम कुछ कर रहे हो। मुन्ना के लंबी सांस लेने की आवाज़ आई। इस काम के लिए मेरा बंगले में जाना ठीक नहीं रहेगा, मुन्ना की आवाज़ आई। कल ये काम कर देना। तुम ट्रांसमीटर और कागज़ मेरे से अभी लोगे या कल सुबह? कल सुबह ही ठीक रहेगा। सुबह उस वक्त मुझे फ़ोन कर देना, जब तुम देवराज चौहान की तरफ़ आने के लिए अपने ठिकाने से निकलो। अगले दिन नौ बजे देवराज चौहान उठा तो जगमोहन को कहीं नहीं देखा। बंगले में हर तरफ़ देख लिया। उसे न पाकर यही सोचा कि बाहर कुछ लेने गया होगा और कॉफ़ी बनाने के लिए किचन में जा पहुँचा। जगमोहन वहाँ मौजूद था। शेल्फ से टेक लगाए खड़ा सोचों में दिखा। उठ गए, जगमोहन बोला, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? नाश्ते के बारे में सोच रहा हूँ कि आज घर पर ही बनाया जाए। ब्रेड पकोड़े बनाए आज, जगमोहन ने कहा। आज का दिन है हमारे पास। कल सुबह हामिद अली काम करने को कहेगा। मतलब कि पुलिस हेडक्वार्टर में बम विस्फोट। देवराज चौहान कॉफ़ी बनाने की तैयारी करता कह उठा, तुम्हें इस बारे में सोचना चाहिए। बहुत सोचा, सोच ही रहा हूँ। कॉफ़ी लोगे? देवराज चौहान ने पूछा। हाँ क्या सोचा? मुझे तो लगता है कि हमारे पास उसकी बात मानने के अलावा दूसरा कोई रास्ता नहीं है। इनकार किया तो वो हमें बम से उड़ा देगा। मैं अभी मरना नहीं चाहता। तुम्हारा क्या ख्याल है? तुमने क्या सोचा? देवराज चौहान ने जगमोहन को देखा। जगमोहन ने फ़ौरन होठों पर उंगली रख दी। दोनों की नज़रें मिली। अगर कोई रास्ता है तो तुम ही बता दो, जगमोहन ने कहा। मैं अभी किसी फैसले पर नहीं पहुँचा। मैंने तो सोचा था कि तुमने भी मेरी तरह सोच लिया होगा कि क्या करना। फैसला लेना आसान नहीं है। हामिद अली जो करने को कह रहा है, उससे हम आतंकवादी बन। उसकी बात न मानी तो वो हमें बम विस्फोट से उड़ा देगा। हमारे शरीरों में बम फिट है। देवराज चौहान चुप रहा। मैं बाज़ार से ब्रेड लेने जा रहा हूँ। ब्रेड पकोड़े बनाने हैं। तुम कॉफ़ी बनाओ, पियो और सोचकर मुझे बताओ कि क्या करना है। ये कठिन फैसला है। देवराज चौहान के चेहरे पर कठोरता उभरी। मैंने खुद को तैयार कर लिया है इस काम के लिए। शाम तक खुद को पूरा तैयार कर लूँगा। तुम्हें भी जल्दी फैसला लेना होगा। अगर कोई प्लान है तो बता दो कि हामिद अली से कैसे बचा जा सकता है। कोई प्लान नहीं। मैं ब्रेड लेने जा रहा हूँ। कुछ और मंगवाना है तो कह दो।
नहीं। जगमोहन किचन से बाहर निकल गया। देवराज चौहान ने कॉफ़ी बनाई। प्यालों में डाली कि जगमोहन ने भीतर प्रवेश किया। उसके हाथ में पेन और रजिस्टर था। जगमोहन ने कागज़ पर लिखा और उसके सामने कर दिया। लिखा था, मर जाएँगे, पर हामिद अली की बात नहीं मानेंगे। इन शब्दों पर देवराज चौहान ने नज़र मारकर कहा, कॉफ़ी ले लो, तैयार है। ब्रेड पकोड़े के साथ ही लूँगा। हामिद अली को भी पता चल रहा होगा कि हमारा खाना पीना कैसे चलता है। इतनी दौलत होने पर भी हम कोई ऐश नहीं कर रहे। चाय कॉफ़ी से लेकर ब्रेड पकोड़े तक खुद बनाने पड़ते हैं। नौकर नहीं रख सकते कि पता नहीं कब कौन पुलिस से मिल जाए और हमें पकड़वा दे। कहने के साथ ही जगमोहन पुनः बाहर निकल गया। जगमोहन ने कार रोकी और उतरकर सामने की दुकान की तरफ़ बढ़ गया। ये बेकरी शॉप थी और ब्रेड के अलावा और भी ढेरों चीज़ें मिलती थी। जगमोहन अपने काम की चीज़ें पैक कराने लगा। बेकरी में टीवी चल रहा था। दो तीन और ग्राहक भी थे। चार बेकरी वाले लड़के सामान दे रहे थे। ज़रूरत का पर्याप्त शोर हो रहा था। तभी बेकरी में मुन्ना ने प्रवेश किया। जगमोहन को देखा जो सामान लेने में व्यस्त था। वो आगे बढ़ा और जगमोहन के कंधे को थपथपाया। जगमोहन फ़ौरन पलटा। एकाएक मुन्ना को सामने पाकर वो चौंका। मुन्ना ने फ़ौरन होठों पर उंगली रखकर उससे चुप रहने का इशारा किया और जेब से एक तह किया कागज़ निकालकर उसे दिया। जगमोहन की आँखें सुकड़ गई। उसने कागज़ खोला तो बुरी तरह चौंका। लिखा था, दो माइक्रोफोन है, एक तुम रख लो, दूसरा देवराज चौहान को दे देना। मुन्ना हमारा आदमी है, मार्शल। जगमोहन ने मुन्ना को देखा। मुन्ना ने जेब से चने के आकार के दो दाने निकालकर जगमोहन को दिए और बेकरी से कुछ सामान लेकर बाहर निकलता चला गया। जबकि जगमोहन के दिमाग में धमाके फूट रहे थे। माइक्रोफोन और कागज़ उसने जेब में रख लिए थे। वो ये सोचकर चकरा गया था कि मार्शल इस मामले में कैसे और कब से है। मुन्ना मार्शल का आदमी है। ये सब कुछ उसे हैरान कर देने के लिए काफ़ी था। इस मामले में मार्शल कितना जानता है? क्या वो सब कुछ जानता है? शायद सब कुछ जानता है, क्योंकि मुन्ना ने उसे चुप रहने का इशारा किया कि उससे बोले नहीं। इसका मतलब मार्शल को उसके शरीर में लगी खोजी डिवाइस, बम और ट्रांसमीटर के बारे में पता है। इस विचार के साथ जगमोहन को ढेर सारी राहत मिली कि उनके साथ मार्शल है, वे अकेले नहीं हैं।
जगमोहन सामान के दो लिफाफे थामे बंगले में पहुँचा तो देवराज चौहान को सोफे पर बैठे पाया। देवराज चौहान ने उसकी तरफ़ देखा। जगमोहन किचन की तरफ़ बढ़ते कह उठा, ब्रेड ले आया, ब्रेड पकोड़े बनाने जा रहा हूँ। उसने हाथ से देवराज चौहान को अपने पीछे आने का इशारा किया। साथ में खाने को कुछ बंद लाया हूँ, बिस्किट और केक रस भी हैं। जगमोहन किचन में पहुँचा और ब्रेड पकोड़े बनाने की तैयारी में लग गया। देवराज चौहान भी वहाँ आ गया। जगमोहन ने जेब से मार्शल वाला कागज़ निकालकर उसे दिया। देवराज चौहान ने कागज़ खोलकर पढ़ा तो आँखें सिकुड़ गई। वो कई पलों तक कागज़ को देखता रह गया। जगमोहन ने वहीं रखे रजिस्टर के कागज़ पर लिखा, मुन्ना वो ही है जिसने हमें कैद किया था। साथ ही जगमोहन ने चने के आकार का ट्रांसमीटर मार्शल वाला निकाला और देवराज चौहान को दिया और इशारा किया कि उसे जेब में रख ले। देवराज चौहान ने उसे जेब में रख लिया। इन सब बातों के साथ जगमोहन ब्रेड पकोड़े बनाने की तैयारी में लगा रहा। देवराज चौहान ने कागज़ पर लिखा, मार्शल इस मामले में कैसे आ गया? उसे कैसे पता चला इन सब बातों का? पता नहीं, जगमोहन ने लिखा। मार्शल को बताना होगा कि हम किस तरह के हालातों से गिरे हैं और हामिद अली क्या चाहता है। मार्शल इन बातों से अनजान होगा। हमें सारे मुद्दे पर बातें करनी चाहिए ताकि मार्शल कुछ जान सके। तभी जगमोहन कह उठा, इतनी जल्दी क्यों आ गए? ब्रेड पकोड़े तैयार होने में समय लगता है। मैं हामिद अली के बारे में सोच रहा था, देवराज चौहान ने कहा। उसने हमें आज तक का समय दिया है। वो हमसे पुलिस हेडक्वार्टर में बम ब्लास्ट करवाना चाहता है। वो तो चाहता है कि हम कल ये काम कर दें। अगर हमने ऐसा न किया तो वो हमारे शरीरों में फिट बमों को ब्लास्ट करके हमारी जान ले लेगा। तो हम कर भी क्या सकते हैं? हमें उसकी बात माननी पड़ेगी, जगमोहन बोला। बम उसने हमारे पास पहुँचा दिए हैं। उसने हमें इस तरह जकड़ लिया है कि हम कुछ नहीं कर सकते। खोजी डिवाइस भी हमारे शरीर में लगा रखी है कि हम जहाँ भी जाएँ, उसे पता चलता रहे। ट्रांसमीटर भी लगा रखा है कि हमारी बातचीत सुनता रहे। हम बाहरी सहायता के बिना इस जंजाल से नहीं निकल सकते। बाहरी सहायता, जगमोहन ने कहा, क्या बात करते हो? जो भी सहायता के लिए हमारे करीब आएगा, हामिद अली को फ़ौरन पता चल जाएगा और वो बम ब्लास्ट करके हमारी जान ले लेगा।
यही तो समस्या है कि हम किसी से सहायता मांग भी नहीं सकते। वे दोनों ये बातें ट्रांसमीटर के ज़रिए मार्शल को सुना रहे थे। अपने को बचाने के लिए हमें बेहद खास रास्ता चुनना होगा कि हामिद अली धोखा खा जाए, जगमोहन बोला। वो खास रास्ता क्या है? नहीं मालूम, सोचना पड़ेगा। हामिद अली हमारे हाथों पुलिस हेडक्वार्टर को तबाह कराकर हमें कानून की नज़रों में आतंकवादी बना देना चाहता है। वो हमसे अपने भाई की मौत का बदला ले रहा है, उन बातों का बदला ले रहा है जो उसके काम हमने खराब किए थे। वो तो मोना चौधरी और मार्शल को भी मारना चाहता है, परंतु मोना चौधरी देश से बाहर है और मार्शल का ठिकाना उसे नहीं मालूम। देवराज चौहान ने कहा, हामिद अली के जाल से निकल पाना आसान नहीं लग रहा। क्यों न हम हामिद अली के साथी बन जाएँ? एकाएक जगमोहन ने कहा, जान तो बचेगी। आतंकवाद में कोई किसी का साथी नहीं होता। हामिद अली पर भरोसा नहीं किया जा सकता। जैसे भी हो, हमें हामिद अली के हाथों से आज़ाद होना होगा, वरना वो हमें पूरी तरह तबाह कर देगा। तभी देवराज चौहान का फ़ोन बजने लगा। हामिद अली का ही होगा। देवराज चौहान ने फ़ोन निकालकर जगमोहन की तरफ़ बढ़ाया। तुम ही बात करो। जगमोहन ने फ़ोन लिया और बात की। मैं तुम लोगों की बातें सुन रहा हूँ। हामिद अली की आवाज़ कानों में पड़ी। बचने का रास्ता ढूंढ रहे हो? देवराज चौहान बचने का रास्ता ढूंढ रहा है। मैं तो तुम्हारे साथ हूँ, जगमोहन ने कहा। तो तुम पुलिस हेडक्वार्टर में विस्फोट के लिए तैयार हो। काफ़ी हद तक तुमने घेरा ही ऐसा बनाया है कि बचने का रास्ता नहीं दिख रहा। लेकिन एक बात तुम्हें बता दूँ कि मैंने तुम्हारे भाई को नहीं मारा था। देवराज चौहान और मोना चौधरी ने मारा था अली को। मुझसे क्यों बदला लेते हो? तुम भी साथ थे। साथ रहने का ये मतलब तो नहीं कि मैं तुम्हारे भाई का हत्यारा हो गया। तुम सब हरामी हो। तुम सब लोगों की रिपोर्ट मेरे पास है। हामिद अली का कठोर स्वर कानों में पड़ा। जो भी हो, तुम हमारे साथ गलत कर रहे हो। तुम लोग इसी लायक हो। देवराज चौहान से मेरी बात करा। तुम बात करो। जगमोहन ने फ़ोन देवराज चौहान की तरफ़ बढ़ाया। देवराज चौहान ने बात की। कहो, अगर तुम सोचते हो कि मुझसे बच जाओगे तो ऐसा नहीं होगा। मैं रिमोट का बटन दबाकर तुम्हारी जान ले लूँगा। आज का दिन तो तुमने छूट दे रखी है। तो हम जो भी बातें करें, उससे तुम्हारा कोई मतलब नहीं। तुमने जो बात करनी हो कल करना। इसका ये मतलब नहीं कि तुम बचने का प्लान सोचने लगो। तुमने हमें फंसा लिया है तो हम बचने का रास्ता क्यों नहीं ढूंढेंगे? इस पर तुम पहरा नहीं लगा सकते। बहुत उड़ रहे हो। हामिद अली का स्वर खतरनाक हो गया। देवराज चौहान के दांत बिछ गए। मेरे आदमी भी तुम पर नज़र रख रहे हैं। तुम दोनों में से किसी ने भी कोई गलत हरकत की तो उसी समय बम विस्फोट से तुम्हारे शरीर के टुकड़े टुकड़े बिखर जाएँगे। सोच लेना। कहने के साथ ही हामिद अली ने फ़ोन बंद कर दिया था। देवराज चौहान कान से फ़ोन हटाता बोला, वो बम विस्फोट कर देगा। अगर उसे हमारी किसी हरकत पर भी शक हुआ तो। शक तो तब होगा जब हम कुछ करेंगे। हम तो ब्रेड पकोड़े खाने की तैयारी में हैं। लगता नहीं कि हम हामिद अली के शिकंजे से बच सकें। देवराज चौहान ने दांत पीच कर कहा। जगमोहन ने रजिस्टर पर लिखा, अब तक मार्शल सब कुछ समझ गया होगा कि हमारे साथ क्या हो रहा है। प्लेट लाओ, ब्रेड पकोड़ा तैयार गया है। क्या मार्शल इस मामले में कुछ कर सकेगा? देवराज चौहान ने लिखा, ज़रूर करेगा, ये आसान नहीं होगा। मार्शल ने कुछ गलत कर दिया तो हामिद अली हमारे शरीर में लगे बम को विस्फोट कर देगा। मार्शल जो भी करेगा, सोच समझ कर करेगा। देवराज चौहान के चेहरे पर गंभीरता ठहरी रही। जगमोहन ने खोलते तेल से ब्रेड पकोड़ा निकाला और प्लेट में रख दिया। बोला, मार्शल भी इस मामले में होता तो हामिद अली इतना कुछ न कर पाता। मार्शल इस मामले में नहीं है, देवराज चौहान ने कहा। उसे बता भी तो नहीं सकते, क्योंकि मार्शल का ठिकाना या फ़ोन नंबर हम नहीं जानते। वैसे भी उससे बात करते तो हामिद अली सुन लेता। हम बुरी तरह फंसे पड़े हैं, हमें हामिद अली का कहना मानना पड़ेगा। मैंने तो तुम्हें पाकिस्तान में कितना समझाया था कि अली की जान मत लो, परंतु तुमने मेरी बात नहीं मानी। अब उसी बात को भुगत रहे हैं। हामिद अली हमें छोड़ने वाला नहीं। जब हम उसका काम कर देंगे तो वो हमारी जान ले लेगा। ब्रेड पकोड़ा तो खा लो मरने से पहले। देवराज चौहान ने सिगरेट सुलगा ली। चेहरे पर कठोरता के भाव थे। अब क्या सोच रहे हो? जगमोहन ने पूछा। हमारे पास सोचने को कुछ नहीं है। कोई हमारी सहायता करे तो शायद हम बच जाएँ। मार्शल और प्रभाकर ने सब सुना कि देवराज चौहान और जगमोहन ने क्या बातें की, उनका मतलब क्या था। दोनों अपने ठिकाने पर उसी कमरे में थे जहाँ की मार्शल होता था। सामने कंप्यूटर ऑन था। उन दोनों को दिए माइक्रोफोन का कनेक्शन कंप्यूटर से जोड़ा गया था और कंप्यूटर के स्पीकर से आवाज़ निकल रही थी दोनों की।
देवराज चौहान और जगमोहन फंसे पड़े हैं। प्रभाकर ने कहा, ये उनकी बातों से ज़ाहिर है। उन्होंने इस बात को भी स्पष्ट कर दिया है कि बाहरी सहायता के बिना वे नहीं बच सकते। मार्शल बोला, उन्होंने जो बातें की, हमें सुनाने के लिए की कि हम उनकी स्थिति को ठीक से समझ सके। मामला बेहद गंभीर है प्रभाकर। तो क्या किया जाए मार्शल? जल्दबाजी में कुछ करने का मतलब है उन दोनों की जान खतरे में डालना। उनके पास आज का दिन है, कल उन्हें काम करना है मार्शल। हामिद अली उनसे, ज़रूरी तो नहीं कि कल वे काम करें। उन्होंने बातों बातों में कहा है कि कल उन्हें पुलिस हेडक्वार्टर उड़ाना पड़ेगा। बम उनके पास पहुँचा दिए गए हैं। मैंने कहा है, ज़रूरी तो नहीं कि वो ये काम करें, कल ही करें। उन्होंने इनकार किया तो हामिद अली उन्हें बम से उड़ा। ये इतना आसान नहीं है, मार्शल ने गंभीर स्वर में कहा। हामिद अली अगर उनकी जान लेना चाहता तो कब का ले चुका होता। उसका इरादा उनसे आतंकी काम करके उन्हें बदनाम कर देने का है कि वो कहीं के न रहें और उनका बुरा अंत हो। हामिद अली हर हाल में चाहेगा कि वो ये काम करें, यही उसकी योजना है। और मेरे ख्याल में देवराज चौहान और जगमोहन ये काम नहीं करेंगे। अगर जरा भी समझदारी से काम लें तो वो वक्त को आगे बढ़ाते रहेंगे, कुछ न कुछ बहाना करके। समझदारी की उनमें कोई कमी नहीं है। प्रभाकर परेशानी से कह उठा। मार्शल चुप रहा। हमें भी कुछ करना चाहिए कि जल्दी मत करो, मैं बार बार कह रहा हूँ। उन दोनों के लिए तुम इतने परेशान क्यों हो प्रभाकर? प्रभाकर ने होठ बीच लिए। मुन्ना से पूछो कि जो बम उनके शरीर के भीतर हैं, उनके रिमोट किस किस के पास है। प्रभाकर ने फौरन फोन किया मुन्ना को। बात हो गई। देवराज चौहान और जगमोहन के शरीर में जो बम है, उनके रिमोट किस किस के पास हैं? प्रभाकर ने पूछा। अनीस के पास, बताया तो था। अनीस के अलावा किसके पास है? मैं नहीं जानता, इस बारे में मुझे कोई खबर नहीं है। उधर से मुन्ना की आवाज़ आई। क्या उसके और रिमोट होने की खबर है? मुझे कोई खबर नहीं। हुस्ना से एक बात मेरी बात करा। जो काम कर रहे हो वो करो, काम की तरफ ध्यान दो। काम की तरफ ध्यान दोगे तो हुस्ना के साथ रह सकोगे। कहने के साथ ही प्रभाकर ने फोन बंद कर दिया और मार्शल से कहा, उसे अनीस के पास रिमोट होने के अलावा कोई खबर नहीं है। मार्शल के चेहरे पर सोच के बाव उभरे। हमें कुछ ऐसा प्लान करना चाहिए कि हामिद अली मात खा जाए। वो तभी इंटरकॉम का बजर बजा। कहो, मार्शल ने फ़ौरन एक बटन दबाते कहा, अलीबाग की एक खबर है। हमारे एक एजेंट को पता चला है कि चार दिन पहले दो संदिग्ध लोग वहाँ आकर रुके थे। वो घर हिंदू औरत सुनीता का है। सुनीता ने ये बातें किसी से कही थी कि कि उसके यहाँ पाकिस्तान से मेहमान आए हैं। सतनाम की आवाज़ आई। वो मेहमान अब भी वही है। एजेंट का कहना है कि इस वक्त वो घर पर अकेली लग रही है। एजेंट का नाम क्या है? सुशील पारेख। वो अब भी सुनीता नाम के औरत के घर की निगरानी कर रहा है। उसे कह दो कि प्रभाकर पूरी तैयारी के साथ वहाँ पहुँच रहा है। कहने के साथ ही मार्शल ने इंटरकॉम का बटन छोड़ा और प्रभाकर से कहा, सुशील पारेख नाम का एजेंट अलीबाग में सुनीता नाम की औरत के घर की निगरानी कर रहा है। उसे पता चला है कि चार दिन पहले उसके घर में पाकिस्तान से आए मेहमान रुके थे। वो हामिद अली और उसके साथी भी हो सकते हैं। तुम फ़ौरन सुशील पारेख से फ़ोन पर बात करो और एजेंटों के साथ वहाँ पहुँचो। वो कहता है, अभी घर में कोई नहीं है, पर वहाँ कुछ भी हो सकता है। हामिद अली और मूसा उसी कमरे में बैठे देवराज चौहान और जगमोहन की बातें सुन रहे थे। हामिद अली ने उन दोनों से बात करने के बाद फ़ोन बंद किया तो मूसा कह उठा, जनाब, देवराज चौहान और जगमोहन आसानी से हमारी बात मानने वाले नहीं हैं। हमें ये ध्यान रखना चाहिए कि दोनों डकैती करने में माहिर है और बढ़िया दिमाग भी रखते हैं। बचने के लिए कोई चाल खेल सकते हैं। तुम्हें ऐसा लगता है? जी, पर मुझे ऐसा नहीं लगता, हामिद अली ने दृढ़ स्वर में कहा। मैंने इनके हालातों के बारे में अच्छी तरह सोचा है। अंत में इसी नतीजे पर पहुँचा हूँ कि यह पूरी तरह मेरे काबू में है। लेकिन मुझे लगता है ये कुछ कर सकते हैं। आप एक काम क्यों नहीं करते जनाब? क्या दोनों को ख़त्म कर दीजिए, मूसा ने कहा। तो तुम चाहते हो कि इन्हें आसान मौत दे दूँ? हामिद अली के चेहरे पर शैतानी भाव उभरे। नहीं मूसा, मैं इन्हें कुत्ते की मौत मारूँगा। मैं ऐसा इंतज़ाम करके पाकिस्तान जाऊँगा कि जब भी मरे, कुत्ते की ही मौत मरे। इनके हाथों पुलिस हेडक्वार्टर उड़ाऊँगा और उस वक्त की फ़िल्म भी बनेगी। मेरा आदमी वहाँ होगा और फ़िल्म बनाएगा। एक दो जगह और ब्लास्ट करवाऊँगा, वहाँ की भी फ़िल्म बनेगी और बाद में वो फ़िल्म पुलिस तक पहुँचा दी जाएगी और मैं पाकिस्तान चला जाऊँगा। उसके बाद देवराज चौहान और जगमोहन का क्या होगा, सोच ही सकते हो। पुलिस इन्हें आतंकी खाने में रखकर और इन्हें ढूँढने और मारने में लग जाएगी। ये जान बचाते फिरेंगे, परंतु लंबे समय तक पुलिस से नहीं बच सकते।
एक दिन कहीं पर भी पुलिस इन्हें घेर कर खत्म कर देगी, यानी कि कुत्ते की मौत मरेंगे। ये मेरे भाई के हत्यारे हैं। इन्होंने मुझसे कई पंगे लिए हैं। बुरे से बुरा हाल कर दूँगा इनका। मैं फिर कहता हूँ जनाब कि ये आसानी से हमारे इशारे पर चलने वाले नहीं। जगमोहन तो तैयार है, लेकिन देवराज चौहान बचने का रास्ता तलाश कर रहा। उसकी परवाह मत करो। कबूतर जब हाथ में फंसता है तो कुछ देर फड़फड़ाता ही है, परंतु बाद में शांत हो जाता है। यही हाल देवराज चौहान का है। आज फड़फड़ा ले जितना फड़फड़ाना है, कल हरामजादे को सीधा कर दूँगा। ब्रेड पकोड़े खाने भूल जाएगा, भूख लगनी बंद हो जाएगी। तभी कंप्यूटर के स्पीकर से जगमोहन की आवाज़ उभरी, बढ़िया बना है ब्रेड पकोड़ा, मिर्ची थोड़ी तेज हो गई है। हरामजादे, हामिद अली कह उठा, इन्हें तो कोई चिंता ही नहीं है, ये फंसे पड़े हैं, मूसा ने कहा। जगमोहन ने खुद को समझा लिया है कि ये काम करना ही पड़ेगा, इसलिए वो मस्त है। आपकी जगह मैं होता तो मैं ऐसा नहीं सोचता, मूसा बोला। तुम खामखा वहम में पड़ रहे हो, सब कुछ ठीक है, हामिद अली ने कड़वे स्वर में कहा। कल सुबह हर हाल में ये मेरे इशारे पर नाचेंगे। सुनीता अकेली ही घर में थी, अकेले रहने की आदत पड़ गई थी। तीनों बेटियों का ब्याह करने के पश्चात खाने पीने की कोई चिंता नहीं थी। हामिद अली की मेहरबानी से सब ठीक चल रहा था। इस वक्त वो बेड पर लेटी थी। दोपहर के तीन बज रहे थे। लंच न तो बनाया था, न ही बनाने का मन था। यही सोच रही थी, कुछ देर बाद बाजार से समोसे ले आएगी, अपने लिए क्या खाना बनाना, ऐसा ही कुछ सोच रही थी कि तभी बेल बजी। सुनीता फौरन उठ गई कि हामिद अली ना आया हो। मुख्य दरवाजे के पास पहुँची, उसे खोला तो सामने अजनबी को खड़े पाया। वो प्रभाकर था। नमस्कार, प्रभाकर ने दोनों हाथ जोड़कर कहा, किससे मिलना है आपको? सुनीता जी से। मैं ही हूँ, कहिए। तभी प्रभाकर तेजी से आगे बढ़ा और सुनीता को धकेलता भीतर चला गया। साथ ही हाथ में रिवाल्वर आई, जो कि सुनीता की कमर से जा लगी। सुनीता हक्की पक्की रह गई, वो कुछ नहीं समझी, जबकि प्रभाकर की निगाह वहां हर तरफ जा रही थी कि तभी दरवाजे से एक के बाद एक एजेंट भीतर प्रवेश करते चले गए। भीतर आते ही उनके हाथों में रिवाल्वरें निकल आई थी। वो रुके नहीं, सब घर के भीतरी हिस्से में प्रवेश करते चले गए। एक ने दरवाज़ा बंद कर दिया। कौन हो तुम? सुनीता ने कहना चाहा, चुप रहो, प्रभाकर गुर्राया। सुनीता का चेहरा फक पड़ गया। घर में कौन कौन है? प्रभाकर ने दांत पीछे। कोई नहीं, सुनीता घबराई सी कह उठी। इसी तरह चुप रहो, वहाँ उस कुर्सी पर बैठ जाओ, प्रभाकर ने एक कदम पीछे हटते कहा। सुनीता कांपती टांगों से आगे बढ़ी और कुर्सी पर जा बैठी। रिवाल्वर थामे प्रभाकर सामने था। तभी भीतर से दो एजेंट वहाँ पहुँचे। एक ने कहा, घर खाली है। प्रभाकर की निगाह सुनीता पर जा टिकी। सुनीता की आँखों में भय नाचा। वो पाकिस्तानी लोग कहाँ हैं? प्रभाकर ने दांत पींचकर पूछा। का कौन? जो तुम्हारे यहाँ चार दिन पहले मेहमान बने थे। कितने लोग थे वो? मैं नहीं जानती। तुम किसकी बात कर रहे? खत्म करो इसे। जो हमें सच नहीं बताएगा, उसे हम मार देते हैं। वहाँ खड़े एजेंट ने फ़ौरन कहा। प्रभाकर ने रिवाल्वर वाला हाथ सीधा किया। सुनीता के चेहरे का रंग पीला पड़ गया। तभी दूसरा एजेंट आगे आता कह उठा, इसे एक मौका दो, शायद ये बता दे। मैं पूछता हूँ, न बताए तो तुम गोली मार देना। वो सुनीता के सामने पहुंचकर शांत स्वर में बोला, क्यों मरना चाहती हो? बता दो हमें कि वो पाकिस्तानी कहाँ है। वह, वो सुनीता की आवाज़ लड़खड़ाई, वो चले गए। कौन थे वो? सुनीता के होठ हिले, परंतु कह न सकी। जवाब दो, पाकिस्तान से आने वाले वो लोग कौन थे? सच बताओगी तो तुम्हारा कुछ नहीं बिगड़ेगा। सुनीता की आँखों से आँसू निकलकर गालों पर आ गए। गोली मारूं उसे, प्रभाकर गुर्रा उठा। ये बताने वाली है, गोली मारने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बोलो, वो लोग कौन थे? हामिद अली। सुनीता के होठों से कांपता स्वर निकला। प्रभाकर के होठ बिछ गए। रिवाल्वर वाला हाथ नीचे आ गया। और दूसरा नाम बताओ, मूसा नाम था उसका, प्रभाकर बोला। सुनीता ने अपना आंसुओं भरा चेहरा सहमति से हिला दिया। अब कहाँ है वो? मैं नहीं जानती। सुनीता का लहजा काँप रहा था। तुम सब जानती हो, सही बोलो, वरना मैं सच में नहीं जानती वो कहाँ गए। दो रात वो यहाँ रुके थे, फिर यहाँ से चले गए। वो यहाँ अक्सर आते हैं। हामिद अली दूसरी बार मेरे यहाँ ठहरा था। मूसा अक्सर आता रहता है। नवाब भी आता था, पर वो मारा गया। हामिद अली के नाम पर कई लोग मेरे पास रहने आ जाते हैं, एक दो दिन ठहर कर चले जाते। वो लोग तुम्हारे पास क्यों आते हैं? पैसा, सुनीता ने बराए स्वर में कहा। हामिद अली मुझे पैसा देता है, विधवा हूँ। तीन बेटियों का ब्याह हामिद अली के दिए पैसे से किया है। अब भी वो खर्चा देता है मुझे। इसके सिवाय मुझे और कुछ नहीं पता।
तुम्हें मुंबई का हामिद अली का कोई ठिकाना तो पता ही होगा कि वो नहीं मालूम, वो मेरे को कुछ नहीं बताता था।
आज की कहानी बस यहीं तक। कहानी का अगला भाग जानने के लिए बने रहें मेरे साथ। अगर यह नावल आपको पसंद आया हो तो please like, share, subscribe my channel.